बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल है? I hope आप लोग सब ठीक होंगे। इसी के साथ आज का व्लॉग स्टार्ट करते हैं जी। आज हम लोगों ने ना ये वाली पैलिंग लगवाई है वॉशरूम में, और ये देखिए कितना ज़्यादा गंद पड़ गया। मैं अब सारा उठाने लगी हूँ। मैंने कहा मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखें, अभी ना इस रूम लाइट लाइट नहीं है वॉशरूम में, क्योंकि वो ऊपर से उन्होंने बल्ब जो है ना वो उतार दिया हुआ है पैलिंग करते वक्त। यहाँ पे ना बहुत ज़्यादा नमी थी तो हम लोग पेंट करवाते तो बार बार ख़राब होते। यहाँ पे भी हम लोगों ने ये देखे पैलिंग लगवाई, कितनी प्यारी है। पिंक कलर की टाइल्स है ना, तो उसके साथ ही हम लोगों ने ये देखे मैच की हुई है पैलिंग भी। अब ये सारा जो है ना कचरा ये यहाँ से मैं बाहर निकालती हूँ, और ये जो पड़ा हुआ है ना इसको उठा कर संभाल लेती हूँ, क्योंकि अगर ये टूट जाए ना तो फिर ये दोबारा काम आ सकती है। अच्छा, मैंने सोचा इसको किचन के कैबिनेट के ऊपर रख देती हूँ, क्योंकि वो दीवार के साथ जो लगी हुई ना, अगर वो टूट जाए ना थोड़ी बहुत तो फिर ये काम आ सकती है। मैं ऐसे ना किचन के कैबिनेट के ऊपर रख रही हूँ, ताकि बाद में ना जब चाहिए होगी तो ले लेंगे। मैंने कहा ये सारा कचरा मैं अब निकाल के ना वॉशरूम को साफ़ कर दूँ, क्योंकि डाइनिंग रूम है ना, बाहर कोई आए, आए तो फिर यहाँ पे बिठाना होता है, इसलिए मैंने सोचा ये सारा कचरा बाहर निकालती हूँ। अब मेरे यहाँ पर को ना अल्फी लगी हुई, ये देखें सारी नज़र आ रही ना, मेरे हाथों को भी लग गई, क्योंकि ये अल्फी के साथ लगाते हैं ना। मुझे नहीं लगता इसमें पूरा आएगा, मैं बाल्टी लेके आती हूँ, उसके अंदर डालती हूँ सारा चापर ना। एक ये भी पड़ा हुआ है, मैं क्या ये लाड़ा निकाल देती हूँ जो साफ है। डस्टबिन में मैंने सारा कचरा भर लिया और सुबह अब वो कूड़े वाला आएगा तो वो खुद ही ले जाएगा। मैंने कहा इसको फिर बाहर रख दूँगी, वो ले जाएगा खुद ही सुबह। और अब यहाँ पे अब मैं क्रीम का जो है वो घी निकालने लगी हूँ, और जाग जो है ना क्रीम को मामा ने लगा के रख दी थी। इसको इस तरीके से जाग लगाते हैं कि थोड़ा सा इसको नीम गर्म करते हैं और इसके अंदर थोड़ा सा दही डालते हैं और फिर इसको जमने के लिए रख देते हैं, और दो तीन दिन में ये जम जाती है। फिर उसके बाद इसको मतलब इसका घी निकाल लेते हैं। और अभी यहाँ पे मैं दूध वाले चम्मच के साथ निकाल रही हूँ, लेकिन ये थोड़ा सा टेढ़ा हो गया था। फिर मैंने सोचा कि ये तो चम्मच जो है ना थोड़ा सा हल्का था, मैंने कहा ये टूट जाएगा, फिर मैं दूसरा चम्मच ले आई। मैंने कहा इसके साथ निकाल लेती हूँ, ये सीधे वाले चम्मच के वो सीधा था, तो मैंने कहा इसके साथ जो है ना अच्छे तरीके से निकल जाएगा। ये सालन वाला चम्मच है ना, तो वो गोल चम्मच था तो उसके साथ ही निकलनी थी रही, क्योंकि जम के ना फिर वो सख्त हो जाती है ना। तो अब इसके लिए मैंने क्या किया, नीम गर्म पानी रख दिया चूल्हे पे मैं, मतलब अब ये मौसम जो है थोड़ा सा नॉर्मल हो चुका है, ठीक है। तो इसमें आपने थोड़ा सा नीम गर्म पानी और बाकी ठंडा पानी डालना है। अगर गर्मियाँ होंगी तो आपने इसके अंदर सिर्फ ठंडा पानी ही डालना है। अगर फुल सर्दियाँ होंगी फिर आप लोगों ने इनके अंदर इसके अंदर गर्म पानी भी ज़्यादा गर्म डालना है और ठंडा कम डालना है, ठीक है। और एक और तरीके से मैंने लीमू के साथ भी निकालने का इसका तरीका बताया, मैं डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूँगी, ठीक है, वो भी आप देख लीजिएगा। और इस तरीके से भी निकल आता है। और अब मैंने इसका नीम गर्म पानी भी थोड़ा सा डाला और ठंडा पानी भी डाल दिया। और अब मैंने इसके इसको चलाने लगी हूँ, क्योंकि दूसरा स्विच ख़राब था, फिर इधर मैंने कैमरे वाला स्विच बंद करके और यहाँ पे लगा दिया। और यहाँ पे मैंने अपनी जो है मदानी उसको चला दिया और इसको पाँच दस मिनट के बाद मैंने आके चेक किया और यहाँ पे ये जो मेरा मक्खन वो निकल आया था। और अब मैंने इसको फिर बाद में स्टैंडर्स के स्टैंडर्ड के साथ निकाल लिया था इस मक्खन को, ये देखें। ये सारा मक्खन निकाला और नीचे इसकी लस्सी है, इसको मैं फ्रीज़र में जमा दूँगी तो बाद में फिर इसकी सारी लस्सी निकाल दूँगी। और अगर आप इसका मक्खन रखना चाहें तो मक्खन रख लें, अगर आप लोग इसका घी बनाना चाहते हैं तो फिर इसको थोड़ी देर के लिए पका लें तो फिर ये आपका घी भी बन जाएगा। ठीक है? व्लॉगिंग का मकसद ये होता है कि आपको इन्फॉर्मेशन देना। मैंने भी ये किसी से सीखा था, मैंने आगे आपको सिखाया है। ठीक है? और यहाँ पे अब आप ही जो है आलू और पालक बनाने लगी हैं। ऑयल आप ने गर्म कर लिया था और इसके अंदर अब आप ने प्याज डाल दी हैं। प्याज का ब्राउन होने तक वेट करेंगी, फिर उसके बाद इसके अंदर अदरक लहसुन का पेस्ट शामिल करेंगे। दरअसल आज हमारा ना सिलेंडर जो है ना वो एक हिसाब से ख़त्म हो गया है। सिर्फ वो कह रहे हैं ना धक्के से इसको जलाना, वो जला रहे हैं क्योंकि भाई कह रहा था कि कल भरवा के दूँगा, दुकानें इस टाइम बंद हो गई हैं। तो इस वजह से फिर ये दरअसल हम खाना भी थोड़ा लेट ही बना रहे हैं क्योंकि सारा दिन घर में ना थोड़ा सफाई करने वाली थी, वो कर रहे थे, उसकी वजह से भी टाइम नहीं था। तो इस टाइम फिर हम लोग खाना बना रहे थे, सात बज रहे थे तो भाई कह रहा था दुकानें इस टाइम बंद हो गई होंगी। तो सिलेंडर के नीचे आँच भी बहुत ज़्यादा कम थी, ये तो मैं आपको एडिटिंग करके दिखा रही हूँ, बहुत ज़्यादा टाइम लगा था इसको बनाते वक्त क्योंकि गैस ख़त्म हो गई थी सिलेंडर में। और अब इसके अंदर मैं नमक, ज़ीरा पाउडर, ज़ीरा मसाला आप ही ने डाला इसके अंदर, और साथ में सूखा धनिया और हल्दी पाउडर, लाल पाउडर, लाल मिर्च का पाउडर, नमक वगैरह ये सारा कुछ डाल कर आप ही अब इसका मसाला रेडी कर लिए हैं। और ये थोड़ी सी आप ने अब इसके अंदर काली मिर्च डाल दी है और ये कसूरी मेथी थोड़ी सी डाल दी है आप अब इसके अंदर, और ये कलौंजी थोड़ी सी डाल ली है और साथ में थोड़ा सा आप ये इसके अंदर पानी ऐड कर दिया और इसका मसाला थोड़ी देर के लिए भुनेंगे और इसके अंदर एक आप ने लेमन ऐड कर दिया। अच्छा जी, बहुत से लोग कह रहे थे कि मतलब आप आप शायद वो समझते हैं कि शायद मुझे ना कुकिंग नहीं करनी आती है, तो ये सारी कुकिंग जो है ना वो मेरी सिस्टर्स ही करती हैं। ऐसी कोई बात नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह मुझे कुकिंग करनी आती है और मैं करती भी हूँ। जो काम मैं खुद करती हूँ वो मैं बताती हूँ और जो काम मेरी सिस्टर्स करती हैं वो मैं बताती हूँ कि ये मेरी सिस्टर्स कर रही हैं। मुझे दो तीन लोगों ने बोला है कि आप ना, आपको कुकिंग नहीं आती, ऐसी कोई बात नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह मुझे कुकिंग करनी आती है और जो मैं करती हूँ वो मैं दिखाती हूँ। मुझे कोई ज़रूरत नहीं है कि अपना नाम रखने की। जो मैं सिस्टर्स काम करती हैं मैं उनका नाम ही लेती हूँ, ठीक है। और ये देखें जी, अब आप ही आप ने आलू पालक जो वो रेडी कर ली हुई है। और व्लॉगिंग का मकसद ये होता है कि आप अपनी सारी पूरे दिन की रूटीन शेयर करो, वो चाहे आपके घर वाले काम कर रही हैं, आप खुद काम कर रही हैं, ठीक है। और अब यहाँ पे अब मेरी मामा जो हैं वो रोटियाँ बना रही हैं। यही था मेरा आज का व्लॉग। अल्लाह हाफिज़।
मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर प्रेस करें और आल पर क्लिक करें ताकि मेरा बर वक्त नोटिफिकेशन आपको मिल सके।